नमस्कार दोस्तों, India की बात में आप सबका स्वागत है। आज हमारे साथ चर्चा के लिए मौजूद हैं मुकुल सरल और अदिति, और जिन तीन अहम सवालों पर हम आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं वह ऐसे सवाल हैं जिससे तय होगा कि आने वाले छह महीने भारतीय राजनीति के किस दिशा में जाएँगे। सबसे पहला सवाल यह है कि महाराष्ट्र और झारखंड में जो चुनाव होने हैं उन पर हरियाणा और जम्मू कश्मीर के जो चुनावी नतीजे आए हैं उनका क्या असर पड़ेगा? असर पड़ेगा या फिर उसी तरह से जो चुनावी प्रचार पहले सोच रखा था वैसे ही चलेगा? दूसरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है, वह यह कि इंडिया गठबंधन की रणनीति, चुनावी रणनीति क्या बदलेगी? क्योंकि जिस तरह से दबाव बढ़ा है कांग्रेस के ऊपर, उसका क्या असर पड़ेगा? क्या नए ढंग के समीकरण सामने आएँगे या फिर भारतीय जनता पार्टी का जो दांव है वह इंडिया गठबंधन पर हावी रहेगा? और तीसरा सवाल, भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आरएसएस, जिस तरह से चुनावी खेल चल रहा है उसमें क्या सिर्फ और सिर्फ नफरत, नफरत और नफरत, विकास गायब रहेगा या कुछ नया गुल खिलेगा भारतीय जनता पार्टी की चुनावी रणनीति के मद्देनजर? इन तीनों सवालों पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले जिस पर देश पूरी तरह से मथ रहा है वह यह कि क्या होगा महाराष्ट्र और झारखंड में। जिस तरह से हरियाणा में बताया जा रहा था कि कांग्रेस की आंधी है और वह पूरी तरह से फ्लॉप आंधी में तब्दील हुई, जम्मू कश्मीर में नेका और कांग्रेस का जो गठबंधन था उसने जबरदस्त जीत तो जरूर हासिल की, लेकिन वहाँ भी कांग्रेस की जो भूमिका है वह इतनी सक्सेसफुल नहीं रही। ऐसे में जिस तरह से महाराष्ट्र और झारखंड में राजनीति गरमाई हुई है, क्या होगा यहाँ पर सियासी समर में? किस तरह से पूरा का पूरा जो चुनावी कैंपेन है वह क्या अपनी दशा और दिशा बदलेगा? इस पर क्या है पंच, बताएँगे मुकुल।
हाँ, मेरा मानना है कि पहले ही आसान नहीं था महाराष्ट्र का चुनाव और झारखंड का चुनाव, और उस पर निश्चित ही हरियाणा के नतीजे जो हैं असर डालेंगे। पहले जो 50% जोखिम था वो बढ़ गया है, इसलिए और जो कसर बाकी रह गई है इसी वजह से हरियाणा के साथ महाराष्ट्र का चुनाव नहीं हुआ, वो कसर वो चुनाव आते आते बीजेपी पूरी करने की कोशिश करेगी। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मेरा मानना है कि महाराष्ट्र और झारखंड में जो चुनाव होंगे उसमें बीजेपी का जो मिशन है वह मिशन आधा सक्सेसफुल हो गया है। कांग्रेस पर निशाना साधना और राहुल गांधी को डिस्क्रेडिट करना, लिहाजा महाराष्ट्र और झारखंड एक बहुत कड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं इंडिया गठबंधन के लिए। यहाँ पर बहुत सी चीजें खुलेंगी, दांव पर दांव लगेंगे और दिलचस्प रहेगा यहाँ मुकाबला। अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
भाषा, मेरा पंच ये है कि ये जो चुनाव हुए हैं इसमें जम्मू एंड जम्मू और कश्मीर का जो है तो वो तो एक सकारात्मक असर पड़ेगा विपक्ष के लिए। और जहाँ तक हरियाणा का सवाल है, मुझे लगता है ज्यादा असर नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि इन दोनों प्रदेश राज्यों में कांग्रेस से सीधा टकराव नहीं है। वहां की लोकल पार्टीज हैं, रीजनल पार्टीज हैं जिनकी अपनी धाक है।
एक बात जो बहुत साफ दिखाई दे रही है अदिति की, जिस तरह से जैसे ही परिणाम सामने आते हैं, खास तौर से हरियाणा पर जिस तरह से बैंड बाजा बारात चलती है, जो बहुत स्वाभाविक ही था क्योंकि तीसरी बार बीजेपी आई, इतना आक्रोश था, 40 से ज्यादा सीटें आई, यानी पिछली बार से 8 सीटों का और इजाफा हुआ, 48 सीट पर भाजपा पहुंचती है, वहां पर 3 निर्दलीय और शामिल हो जाते हैं उसमें। तो ये जो सारा परिदृश्य है और इसे भुनाना तुरंत ही महाराष्ट्र में शुरू भी हो जाता है। हमें दिखाई दे रहा है कि महाराष्ट्र की राजनीति इसके इर्द गिर्द चल रही है, तो फर्क तो पड़ेगा ना, भाजपा तो इसे दिखाएगी कि इंडिया गठबंधन सही नहीं है।
नहीं, मैं आपसे इसमें अग्री इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि हरियाणा में आप देखें तो एक प्रतिशत वोट शेयर का फर्क है, और जैसा किसी पत्रकार ने कहा था कि हरियाणा में अगर कांग्रेस को कोई हरा सकता है तो वो खुद कांग्रेस ही। तो अगर आप न्यूज़ क्लिक में आज हमारा आर्टिकल पढ़ें, उसमें भी भाजपा की कोई इतनी बड़ी जीत जितनी दिखाई जा रही है उतनी बड़ी जीत हुई नहीं है। मुझे लगता है ये बाकी और सारे बहुत सारे फैक्टर्स थे जिन वजह से जिस वजह से ये जीत हुई है। तो महाराष्ट्र में आ, क्योंकि बाकी पार्टीज भी हैं, एनसीपी है, शिवसेना उद्धव ठाकरे है, मुझे लगता है कि कांग्रेस का उतना ज्यादा नहीं नहीं चलना चाहिए।
नहीं चलना चाहिए मुकुल, लेकिन सवाल है नहीं चलना चाहिए और भाजपा की जो कूटनीति है, क्योंकि भाजपा ने हरियाणा में साम दाम दंड भेद सब कुछ लगाया और बड़े माइक्रो लेवल पर चुनाव को मैनेज किया, ये हम सब जानते हैं। हालांकि चर्चा बहुत कम होती है इस पर, उसमें सिर्फ मोदी फैक्टर आ जाता है और नायब सिंह सैनी का फैक्टर आ जाता है, लेकिन महाराष्ट्र पे फर्क तो पड़ेगा क्योंकि वहां पे लोग तो बोल रहे हैं।
हाँ देखिए, फर्क इसलिए भी पड़ेगा, मैं एक दो चीजें मैं बताऊं। जब हरियाणा में जो मुद्दे थे, मतलब जनता के मुद्दे थे, चाहे वो किसान का मुद्दा था, चाहे वो जवान का मुद्दा था, चाहे वो पहलवान का मुद्दा था, उसे उन्होंने जाट बनाम गैर जाट में बदल दिया।
पहलवान।
इतना आक्रोश, दस साल की एंटी इनकम्बेंसी, कोई उपलब्धि बताने को नहीं है। मनोहर लाल खट्टर को छह महीने पहले हटाया जाता है, उसके बावजूद ये जीत हासिल करना, यानी उन्होंने सब चीजें मैनेज कर ली, मतलब इतना आक्रोश। और अभी लोकसभा का चुनाव 240 आया, यानी एक पूरा माहौल था। और चाहे वो ग्राउंड रिपोर्ट पर जा रहे थे पत्रकार, चाहे वो सर्वेयर थे, सब लोग कांग्रेस की जीत बता रहे थे। उसके बावजूद ये परिणाम आया है। महाराष्ट्र महाराष्ट्र में पहले ही बहुत फ्रैक्शन है, बहुत पहले वहाँ बंटवारा हो चुका है। और उन्होंने उस तरह से, आपने देखा कि बहुत बड़े दिग्गज कहे जाते हैं शरद पवार, उनकी एनसीपी में दो दो बार घात लगाई, अजीत पवार उनके साथ आए दोबारा। शिवसेना तोड़ी, उद्धव ठाकरे जो कह रहे हैं कि जो आप कह रहे हैं ना शतरफ हैं वहाँ, लेकिन उनके यहाँ भी अंदरूनी कला और वो सब चीजें हैं। अब और जो कसर बाकी रह गई, वरना हरियाणा के साथ महाराष्ट्र के चुनाव हमेशा होते आए हैं, लगभग कुछ ही दिनों का फर्क रहता है विधानसभा जब समाप्त होती है। इस बार नहीं कराया, यानी ये जान रहे थे हम हरियाणा को देखकर महाराष्ट्र की रणनीति तय करेंगे बीजेपी वाले, तो बीजेपी ने यहाँ अपना एक माहौल बना लिया, अब वो महाराष्ट्र के लिए उत्साहित होकर लड़ेगी। तो मुझे लगता है कि यार महाराष्ट्र में अभी जिस तरह से स्वर आने लगे हैं कांग्रेस को लेकर, जम्मू कश्मीर में जो जीत हुई है, जैसे भाषा ने भी कहा, वहाँ एनसी ने ज्यादा बढ़त बनाई है, कांग्रेस उस तरह से नहीं कर पाई, जम्मू में भी उससे बेहतर कर सकती थी, नहीं किया। तो कांग्रेस के हाथ में कुछ नहीं है, इसलिए उसके सहयोगी दल भी अब उसे सलाह मशवरा देने लगे हैं। अब वो कितना क्या सक्सेस होगा वो देखना होगा।
लेकिन देखिए लेकिन देखिए अदिति मुकुल जो कह रहे हैं, सवाल यहाँ महाराष्ट्र और झारखंड दोनों का है। और अभी तक दिखाई दे रहा है कि महाराष्ट्र और झारखंड में इंडिया गठबंधन ने अपनी क्या रणनीति बनाई है, यह तो अलग ही रख दीजिए, वह तो कोई बहुत पब्लिक में नहीं है अभी, लेकिन बीजेपी ने जो रणनीति बनाई है उस पर तो बिल्कुल निशाने के साथ चल रही है। महाराष्ट्र में हमें दिखाई देता है कि आज तक जिनको कभी याद नहीं किया, जिनका जन्मदिन नहीं मनाया, ज्योतिबा फूले, सावित्री बा फूले, इनकी मूर्ति का स्थापना होती है। हरियाणा में सबसे बड़ा कार्ड भाजपा खेलती है दलित, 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 कि कांग्रेस दलित विरोधी है। और उसके बाद जितने विश्लेषण चल रहे हैं वो यही बताने के लिए हैं कि भाई कांग्रेस ने तो कुछ नहीं किया दलितों के लिए, लेकिन बीजेपी ने दलितों के लिए इतना किया है कि दलित जा रहे हैं, और ये सब महाराष्ट्र के लिए है, कहीं और नहीं। तो ऐसा तो जरूर दिखाई दे रहा है। और आदिवासी, आपकी आदिवासी द्रौपदी मुर्मू है, आपने उड़ीसा में एक आदिवासी मुख्यमंत्री बनाया है, यह सब क्या असर नहीं डालेगा महाराष्ट्र और झारखंड में?
भाषा कुछ हद तक असर डालेगा, लेकिन बहुत कुछ डिपेंड करता है कि विपक्ष की क्या रणनीति रणनीति रहती है और क्या कैंपेन रहता है? क्योंकि अगर आपको याद हो कि 2019 के चुनाव में कश्मीर को महाराष्ट्र के चुनाव में किस तरह से भाजपा ने बुनाया था कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, धारा 370। तो अगर विपक्ष उसी चीज पे लेके एक नेशनल लेवल पे करता है, कश्मीर को ज्यादा बढ़ावा देता है, तो वो भी आ, काम करता है। और जहां तक दलितों और आदिवासियों का सवाल है, महाराष्ट्र में बहुत सशक्त आंदोलन रहे हैं, किसान का आंदोलन बहुत ही मजबूत रहा है, दलितों का भी रहा है, तो और उसमें विपक्ष का बहुत ही ज्यादा भूमिका रही है। तो किस तरह से विपक्ष अपना कैंपेन चलाता है, इस पर मुझे लगता है बहुत कुछ निर्भर
एक
क्योंकि देखिए अभी उद्धव भी
करता है।
चीज एक चीज एक चीज मैं उससे पहले इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही जिसको गृह मंत्री से लेकर प्रधानमंत्री से लेकर तमाम लोग इस समय थ्योराइज कर रहे हैं का, काफी लेख भी लिखे जा रहे हैं इस पर कि अब आंदोलन आंदोलन से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप आंदोलन करते रहिए, लेकिन जो politics है और खास तौर से जो चुनावी politics है वो बहुत अलग है।
उद, जी।
और इसके लिए तमाम जो लेख, तमाम जो टीवी डिस्कशंस चल रहे हैं वो बता रहे हैं कि अब तो आंदोलन बीते दिनों की बात हुई, इससे चुनाव नहीं जीता जा सकता, वरना पहलवानों का आंदोलन, किसान आंदोलन, नौजवानों का बेरोजगारी वाला आंदोलन, तो ये कैसे देखा जाए? आपकी क्या राय है मुकुल?
मैं ये कह रहा हूँ देखिए कि जैसे मैंने कहा कि हरियाणा में एक इंडिपेंडेंट का बड़ा रोल रहा और जो छोटी पार्टियां थी, वहां भी महाराष्ट्र में भी ऐसी पार्टियां हैं कि चाहे वो दलित मूवमेंट से निकली हुई पार्टियां हैं, चाहे वो इंडिपेंडेंट खड़े होंगे, ये सब रहेगा। उद्धव ठाकरे ने मांग ये उठाई दी है कि आप मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करें। अब उद्धव कह तो रहे हैं कि मैं सभी के लिए स्वीकार होऊंगा, लेकिन अगर उधर से कोई मुख्यमंत्री का चेहरा आता है तो शिवसेना उस तरह से उत्साहित शायद नहीं हो, इधर उद्धव आते हैं तो कांग्रेस ना हो, ये एक बड़ा खेल अभी चलेगा। दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि अभी चीजें बदल सकती हैं, ऐसा नहीं है कि हरियाणा चुनाव एक अल्टीमेट हो गया जैसे लोकसभा चुनाव। अभी उमर अब्दुल्ला लोकसभा चुनाव में दो लाख से ज्यादा वोटों से हारे थे और अब वो दो दो सीटों से विधानसभा में जीते हैं, मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। तो चीजें बदल सकती हैं अगर समझदारी से फैसले लिए जाएं।
अदिति, मुकुल ने मेरा जवाब नहीं दिया, आप जवाब दीजिए कि क्या आंदोलन और जो इलेक्टोरल politics है, यानी चुनावी राजनीति, चुनाव लड़ना, चुनाव में उसका असर पड़ना, इनके बीच कोई रिश्ता नहीं रह गया जैसे भारतीय जनता पार्टी बता रही है आज की तारीख में?
अ, मैं मानती हूँ कि आंदोलनों का अ, ऐसे ये तो आंकड़े ही बता सकते हैं कि कितना असर पड़ता है, बट हाँ, किसान आंदोलन का तो बिल्कुल फ-, अ, फर्क पड़ा है मुझे लगता है। हरियाणा में जितना मैंने पढ़ा है उसमें रूरल उस बेल्ट में कांग्रेस को काफी अच्छी वोट्स मिली हैं और एक किसानों के बीच में वो रहा है कि अ, उनके साथ अन्याय हुआ है इस सरकार के एमएसपी को लेके हो या किसी चीज को लेके हो। तो हाँ, आंदोलन, आंदोलनों का कुछ हद तक असर पड़ता है, लेकिन बहुत ज्यादा असर पड़ता है ऐसा।
और मैं कहता हूं कि पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ता तो ये दुर्भाग्य है भाई। जो किसानों की मांग मानी गई थी वो मानी इसलिए ही गई थी कि चुनाव होने वाले थे यूपी में और पंजाब में।
और अभी आप आंदोलनों के असर ये है कि इस समय चुनावी मैनेजमेंट बहुत हो रहा है।
बहुत ज़्यादा हो रहा है।
जी।
चुनावी मैनेजमेंट, चुनावी चाणक्य, ये सब टर्म इतनी आ गई हैं कि सारे मुद्दे, सारे आक्रोश सब नीचे रह जाते हैं। अभी सोनम वांगचुक आंदोलन कर रहे हैं, कोई खबर नहीं है, कोई आंदोलित नहीं है उसको लेकर, वो पर्यावरणविद हैं, एक्टिविस्ट हैं, लेकिन उनके तो ये इस तरह अब ले रहे हैं, इस तरह दिखाना चाह रहे हैं कि आंदोलन आप करते रहिए, चाहे अग्निवीर को लेकर करते रहिए, बेरोजगारी को लेकर करते रहिए, हमने तो ये एक बड़ा देखने वाला बात है कि चुनाव अब सिर्फ़ चुनावी मैनेजमेंट पर आ गया है, देश के दुर्भाग्य की
हाँ,
क्योंकि हाँ
बात है।
ये
क्योंकि
जी।
इसमें मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी इनकी बात को ही आगे ले जाते हुए कि चुनावी मैनेजमेंट तो चल रहा है, लेकिन आंदोलन कहें या कुछ कहें, कोई कवरेज नहीं मिला, बिल्कुल दबा के रखा, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा का सब मानते हैं, मुझे लगता है भाजपा खुद मानती है कि असर पड़ा है।
जी।
एक तरह का आंदोलन ही था ना वो।
हम्म तो मुझे एक बात जो ज़रूर लग रही है कि जिस तरह से आंदोलन को डिस्क्रेडिट करना, विपक्ष को डिस्क्रेडिट करना और विपक्ष का क्योंकि बड़ा चेहरा राहुल गांधी है, लिहाजा उन पर हमलावर होकर ये बताना कि भाई ये आदमी कुछ नहीं कर सकता, यह भी भारतीय जनता पार्टी की एक सुनियोजित रणनीति है और यह इसलिए प्रचारित किया जा रहा है कि देखिए हरियाणा और हरियाणा की 90 सीटें जम्मू कश्मीर की 90 सीटों पर ज़्यादा भारी हैं।
बिल्कुल।
चर्चा हम जम्मू कश्मीर में जो जीत हुई है, जिस तरह से साम दाम दंड भेद इस्तेमाल किया बीजेपी ने 2019 के बाद से वहाँ पर एलजी शासन यानी मोदी शासन है, वहाँ पर पाँच अलग से विधायकों का प्रोविज़न किया गया, वहाँ पर तमाम लोगों को, ऐसे लोगों को उतारा गया, तीस पार्टियाँ, अदिति तीस पार्टियाँ जम्मू कश्मीर में 2019 के बाद पैदा हुई हैं। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स इतने ज़्यादा है, लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ की जो जनता है उसकी जो पॉलिटिकल मैच्योरिटी है वो एक रिफ्लेक्ट हुई। हमें ज़रूरी है कि जम्मू कश्मीर पर भी हम बात करें, सारा ध्यान हमारा भी अनचाहे ही हरियाणा पर आ जाता।
हाँ।
नहीं, जम्मू कश्मीर का मसला है, चाहे यूपी का है। अब हिंदी पट्टी ही हरियाणा जैसे हम बात कर रहे हैं, हरियाणा को लेकर यूपी ने भी एक नया सबक दिया था, बिहार ने एक नया सबक दिया था। तो चुनाव ऐसा बहुत कुछ तयशुदा फार्मूला पर नहीं है। बिहार का परिणाम कुछ और बताता है, तेजस्वी उस तरह सक्सेस नहीं हुए, यूपी का परिणाम और बताता है, अयोध्या तक हार गई बीजेपी, अब वहाँ उपचुनाव भी है। तो ये बहुत देखना है कि किस समझदारी से कैसे टिकट बांटे जाते हैं और ये ना लगे कि कोई समुदाय या कोई बिरादरी या कोई प्रतिनिधित्व किसी का कम रह गया या ज़्यादा हो गया। मुझे लगता है कि इस तरह से क्षेत्रीय पार्टियाँ क्षेत्रीय पार्टियाँ और कांग्रेस, ये सब लोग अगर समझदारी से टिकट का बंटवारा करें और ठीक से प्रचार करें तो मुझे लगता है कि ये कोई हरियाणा बिल्कुल अंतिम चुनाव नहीं है कि वो बदला ना जा सके।
जी।
हाँ, और महाराष्ट्र का जहाँ तक सवाल है उसमें मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगी कि वहाँ ओवरऑल परसेप्शन ये है कि उद्धव ठाकरे के साथ अन्याय हुआ है, उसके साथ दगाबाजी हुई है और जिस तरह से ये सरकार खड़ी गई है तो वो एक सेंटिमेंट वो भी काम आएगा।
नहीं, अभी ये हमें पता भी चलेगा, सेंटिमेंट हमें दिख रहा था कि अभी अजित पवार खेमे में भी खलबली थी और शिंदे खेमे में भी, पर हरियाणा के अब बाद क्या वहाँ होता है ये भी हमारे देखने वाली बात होगी। और झारखंड पे मैं एक बात कह दूँ क्योंकि बात नहीं हुई, झारखंड में एक ऑपरेशन वो कर चुके हैं, चंपई सोरेन के तौर पर। यानी वहाँ शिंदे और अजीत पवार, यहाँ चंपई सोरेन, तो क्या गुल खिलेगा अभी कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन यह है कि चुनाव एक ही फार्मूले पे नहीं है, उसके अलग अलग पैटर्न दिख रहे हैं, अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरह से वोट किया जा रहा है।
और मुझे लगता है कि यहाँ पर जो मैं चाह रही हूँ, जिस पर सबका ध्यान होना भी चाहिए, कि सिर्फ हरियाणा की 90 सीटें नहीं हैं, जम्मू कश्मीर की जो 90 सीटें हैं उनमें अगर 50 प्लस इंडिया गठबंधन के पास गई हैं तो उसका भी संदेश इंडिया गठबंधन को महाराष्ट्र और झारखंड तक पहुंचाना यह उसका काम है, क्योंकि जो मीडिया है वह तो निश्चित तौर पर एक भी प्राइम टाइम डिबेट इस पर करने को तैयार नहीं है कि कश्मीर में आखिर मोदी जी का नया कश्मीर विफल क्यों हुआ। अब हम चलते हैं अपने दूसरे अहम मुद्दे पर जो जुड़ा हुआ है पहले ही सवाल के साथ कि आखिर इंडिया गठबंधन जिस पर इतनी दारोमदार है कि किस तरह से वह एक साथ रहेगा, चुनाव में उतरेगा, हरियाणा और जम्मू कश्मीर के बाद अब क्या उसकी चुनावी रणनीति बदलेगी? और यह सवाल इसलिए बहुत अहम है कि जैसे ही हरियाणा का परिणाम आता है, इंडिया गठबंधन में जबरदस्त खलबली मचती है, सारे के सारे लोग कांग्रेस पर निशाना साधते हैं और आम आदमी पार्टी दिल्ली में इंडिपेंडेंट अपने आप चुनाव लड़ने का ऐलान करती है। समाजवादी पार्टी अखिलेश कहते हैं कि 10 में से 6 सीटों का हम नाम घोषित कर रहे हैं। बाकी जो दल हैं जिसमें शिवसेना से लेकर उमर अब्दुल्ला है, सबके अपने अपने कमेंट्स आते हैं और बताते हैं कि कांग्रेस को गठबंधन का धर्म निभाना सीखना जरूरी है। इस पर क्या है मुद्दा, क्या है पंच, बताएँगी अदिति।
भाषा, मेरा पंच ये है कि चुनावी रणनीति इंडिया ब्लॉक की बदलनी बिल्कुल चाहिए, खासकर कांग्रेस के ऊपर तो दबाव पड़ेगा ही कि वो अपना बड़े भैया रवैया दूर करके अपना दिल थोड़ा और बड़ा करे, वरना मुश्किलें और बढ़ेंगी।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
हाँ, मेरा भी ये मानना है कि चुनावी रणनीति तो बदलनी पड़ेगी, लेकिन जो अंतर विरोध हैं वो क्षेत्रीय पार्टियों में भी कम नहीं है, लेकिन उन्होंने उससे सबक लिया, चाहे वो समाजवादी पार्टी का अपने शिवपाल और अखिलेश का विवाद था या उद्धव ठाकरे से शिंदे अलग हुए या अजीत पवार अलग हुए, तो सबको ही समझना है, सिर्फ कांग्रेस को ही नहीं, क्योंकि इन सब पार्टियों को ये समझदारी लेनी होगी कि हमें किस तरह एक होकर लड़ना है, रणनीति तो बदलनी पड़ेगी। भाषा, इस पर आपका क्या है पंच?
मुकुल, मेरा साफ मानना है कि बीजेपी की जो रणनीति है वह पहले दौर में सफल होती दिखाई दे रही है और उसकी रणनीति यह है कि इंडिया गठबंधन में फूट पड़ जाए, लोग साथ ना रहें और सारे के सारे लोग कांग्रेस पर हमलावर हों। ऐसा होता है तो एक जो क्रेडिबल विपक्ष है जिसकी साख है वह नहीं रहेगी और इससे बेहतर चीज कोई नहीं हो सकती है। यह बात आज की तारीख में इंडिया गठबंधन की सभी पार्टियों को इंक्लूडिंग कांग्रेस समझना जरूरी है।
अदिति, जो दिखाई दे रहा है, जिस तरह के स्वर आए हैं अभी तुरंत ही यहाँ रिजल्ट आया और इधर लोगों ने बोलना शुरू किया, और ऐसा हम मान ही के चल रहे थे कि होगा ही। निशाने पे राहुल गांधी हैं और अंदर से भी निशाने पे राहुल गांधी हैं, शैलजा और सारे लोग बोल रहे हैं कि आपने अनदेखी की, दलितों की अनदेखी की। लेकिन जो गठबंधन की पार्टियां हैं उन्होंने एक बहुत अहम सवाल उठाया है कि कांग्रेस जहां मजबूत होती है वहां उसे गठबंधन नहीं याद आता है, जहां वो कमजोर होती है वहां वो बाकी क्षेत्रीय दलों पर बड़े भैया जैसा, जैसा आपने कहा, वैसा रुख अख्तियार करती है।
जी।
तो इसमें कैसे बदलेगी रणनीति?
नहीं, मुझे लगता है कि कोई चारा नहीं है, बदलनी पड़ेगी रणनीति। जैसा कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा में देखा गया था, उस तरह से कांग्रेस को बदलनी पड़ेगी अपनी रणनीति। ये दबाव अब कांग्रेस, इनफैक्ट मैं कहूंगी कि हरियाणा इलेक्शन में अगर कांग्रेस जीत जाती तो ये खतरा और बढ़ जाता। अब कांग्रेस को इंट्रोस्पेक्शन करके ये करना पड़ेगा कि सबको साथ लेके चलना है, वरना तो फिर मुश्किल हो जाएगी।
लेकिन मुकुल, इंट्रोस्पेक्शन तो कांग्रेस के लिए बड़ा मुश्किल चीज है, क्योंकि हरियाणा में भी हमने देखा कि एक बार भी उसने पुनर्विचार नहीं किया, अपनी रणनीति में कोई तब्दीली नहीं की, हुड्डा हुड्डा हुड्डा, जाट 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 ही चलता रहा। आ, सवाल यहाँ महाराष्ट्र और झारखंड में दोनों जगह जो स्वर उठे हैं, और खास तौर से हेमंत सोरेन का मैं जिक्र करूंगी, कल वे आए अपनी पत्नी के साथ, कल्पना सोरेन के साथ, राहुल गांधी से उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कहा कि आप ऊपर की सीढ़ी से नीचे की सीढ़ी पर मत देखिए, हम नीचे की सीढ़ी पर नहीं है, बराबर ढंग से देखिए। इतनी क्या मुश्किल है कांग्रेस को?
नहीं, पर मुझे लगता है कि रणनीति तो यहाँ बदलेगी और वो कांग्रेस विनर्म होगी, क्योंकि ये ये भी है, हरियाणा में बात हुई, चाहे वो मध्य प्रदेश का हमारे सामने उदाहरण है या राजस्थान का, वहां शतरफ जो कांग्रेस के अपने अपने एक कद्दावर नेता, उन्होंने जो पूरा होल्ड कर रखा है, जैसे यहाँ हुड्डा बनाम दूसरे लोग चले, शैलजा चली, या जाट बनाम गैर जाट चला, वहाँ कमलनाथ का मसला था, वहाँ अशोक गहलोत थे, वो अपने अपने सब पुत्र मोह में, अपने अपने गद्दी मोह में लगे हुए थे। यहाँ महाराष्ट्र में ऐसा कोई बड़ा चेहरा कांग्रेस के पास नहीं है कि वो उसका एक बड़ा होल्ड हो, तो यहाँ तो वो मुझे लगता है कि विनर्म होके ही काम करेगी और वो चीजों से समझौता करेगी। और ऐसे ही झारखंड में, झारखंड में हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस कोई मुख्य पार्टी नहीं, लीड में नहीं है, वहां भी वो उस तरह से उसका भी एक ऐसा बड़ा चेहरा नहीं है। यहाँ कुछ बड़े चेहरे जो हैं, जो अपने अपने आप में पूरी एक कांग्रेस को साबित करते, हाँ हाँ अपने चेहरे हैं, दिग्विजय हुए, उधर कमलनाथ, अशोक गहलोत, सचिन पायलट, इधर ये हुड्डा हो गए, तो ये सब अपने अपना खेल कर रहे थे।
मतलब आपका कहना है कि जो कांग्रेस से भी ऊपर के अपने कांग्रेस है,
ये देख रहे थे कि हम इतनी सीट जीत जाएं तो हमारा कैसा होल्ड रहेगा, ज्यादा जीतेंगे तो क्या होगा, कम होगा तो क्या होगा। वहां महाराष्ट्र और झारखंड में ऐसी स्थिति नहीं है, तो वहां मुझे लगता है कि अब और इसका सबक तो कांग्रेस काफी समझौते में जाएगी।
अदिति, जो अंग्रेजी में एक टर्म कहा जाता है ऑल नाइफ्स आउट, आज टाइम्स ऑफ़ इंडिया ने उसको लगाया भी है और उसमें राहुल गांधी निशाने पर हैं।
हाँ हाँ।
तो अब आपको क्या लगता है कि राहुल गांधी पर जो सवाल उठ रहे हैं और ये सवाल जम्मू कश्मीर चुनाव के दौरान ही उठ गए थे, जब उमर अब्दुल्ला ने उनसे कहा था कि आप कश्मीर थोड़ा ध्यान कम कीजिए, जम्मू जाइए और जम्मू में प्रचार कीजिए, और उनकी आशंका बिल्कुल सही थी। जम्मू में इतना खराब प्रदर्शन कांग्रेस का कभी नहीं रहा। तो ये जो एक तनाव की स्थिति अब और ज़्यादा बढ़ गई है कांग्रेस के लिए। मुकुल हालाँकि कह रहे हैं कि झारखंड और महाराष्ट्र में कांग्रेस के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं है जिसके लिए वो दावेदारी करे, लेकिन सर फुटव्वल तो होने की आशंका है ना।
झारखंड का मैं उतनी अच्छी तरह से नहीं कह पाऊँगी, लेकिन महाराष्ट्र में एक तो मुझे ये लग रहा है कि राहुल के ऊपर जो अटैक हो रहे हैं ना, ये भी मुझे लग रहा है कि ये भी एक मीडिया और मैनेजमेंट का हिस्सा है, क्योंकि बेसिकली कांग्रेस के साथ ये प्रॉब्लम रही है। ये राज्य लेवल पे जो एक कब्जा politics चलती है ना, कुछ कुछ नेताओं की, जहाँ हुड्डा हो गए या वहाँ कमलनाथ हो गए, उसको ये हैंडल नहीं कर पाए हैं। शायद मुझे लगता है कि अब वो कर पाएँगे। और हाँ, बीजेपी के लिए ये है कि राहुल को लेके वो अटैक कर रहे हैं कि नहीं राहुल की रणनीति खराब हो गई है। मुझे नहीं लगता इसका कुछ होगा, क्योंकि जमीन राहुल ने काफी तैयार की है और इंट्रोस्पेक्शन होगा। मेरे हिसाब से जो मुकुल कह रहे हैं, विनम्र होगी कांग्रेस, होना चाहिए।
बीजेपी ने अपना पहले ही हिसाब कर लिया था कि अगर अब वो हारती है जो दिख रही थी तो प्रधानमंत्री को कैसे बचाना है। अब तो वो राहुल पर निशाना कर रहे हैं, लेकिन वो उन्होंने वो भी डर रहे थे, तो उन्होंने प्रधानमंत्री को बचाने का पूरा इंतज़ाम कर लिया था।
हाँ।
हरियाणा में बहुत सक्रिय नहीं हुए थे प्रधानमंत्री, तो ये उनका पूरा एक खेल है।
हम्म। देखिए देखिए मैं हालाँकि मैं मेरा ये मानना है कि ये जो आकलन लोग करने लगते हैं कि प्रधानमंत्री की चार रैलियाँ हुई, पिछली बार दस हुई थी, इसलिए बीजेपी हार रही थी, यह भी बिल्कुल गलत एस्टिमेट है, क्योंकि हम दरअसल यहाँ से नहीं जानते थे कि भारतीय जनता पार्टी की रणनीति क्या थी।
जी
तो वो एक अलग डिबेट का,
नहीं नहीं, हम ये कह रहे हैं कि
नहीं लेकिन
अब अलग एक डिबेट का नहीं, सिर्फ़ छवि की नहीं
उनकी छवि कैसे बचाई जाए, वो उसका इंतज़ाम था।
बिल्कुल।
नहीं सिर्फ़ छवि की बात नहीं, इस बार भारतीय जनता पार्टी ने और भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा बड़ा खेल या काम किया आरएसएस ने, और आरएसएस ने डिज़ाइन किया कि किसकी सभा होगी, इसीलिए यहाँ के दो स्टार प्रचारक थे हिमंत बिस्वा सरमा और योगी आदित्यनाथ।
उस
आप देखिए कि उनकी जो सभाएँ हुई हैं और छोटी सभाओं पे जो फोकस किया है, राहुल गांधी का बिल्कुल उल्टा था, बड़ी सभाएँ थी। यहाँ पर आप देखिए गुड़गांव जैसी जगह पर अलग अलग इलाकों में तीन तीन सभाएँ
पर वो जो मुकुल जी कह रहे हैं वो फेस सेविंग रणनीति का हिस्सा था और कुछ नहीं था, क्योंकि बीजेपी के अंदर की अंदर खाने की बातें लोग बता रहे हैं कि
मुख्यमंत्री के थे।
ये तो अब रिज़ल्ट आ गया, लेकिन देखिए आरएसएस हमेशा ही मदद किया।
वो खुद ही रिजल्ट आ गया, उससे पहले तो वो खुद भी श्योर नहीं थे। आप देखिए उनके मंत्री हारे हैं।
आरएसएस का जब से बीजेपी या जनसंघ का जन्म हुआ है, किया है उसने, तब से ही आरएसएस कभी पीछे नहीं रहा। वो अपने आप को ये बार बार दिखाता है कि मैं अलग हूँ, लेकिन वो हमेशा मदद करता है, कभी उसकी मदद काम आ जाती है, कभी नहीं आ पाती।
नहीं नहीं नहीं, लेकिन यहाँ पर हरियाणा चुनाव इसलिए खास है क्योंकि दो लोगों की जो मदद है जिसमें चर्चा कम है, आरएसएस का गुड़गांव और फरीदाबाद में अलग से मीटिंग करना और इसके बारे में प्रेस रिलीज जारी करना कि अब हम देख रहे हैं और अब हम देखेंगे। और दूसरा जो फैक्टर था डेरा सच्चा राम रहीम, दो जो फैक्टर्स है जिन पे चर्चा मीडिया में जीरो बटा सन्नाटा है और सब ये बता रहे हैं कि ये मोदी है या अमित शाह जी हैं या नायब सिंह सैनी है, तो खैर वो अलग बात है। हम इंडिया अलायंस में यह मान के चल रहे हैं कि आपका कहना है कि अभी कांग्रेस विनम्र होगी क्योंकि उपाय नहीं है उसके पास, लेकिन गठबंधन जैसे मान लीजिए दिल्ली की जो सीटें हैं, यहाँ तो आम आदमी पार्टी ने अनाउंस कर दिया क्योंकि वहां पे हरियाणा में उनको जगह नहीं मिली, तो कांग्रेस को तो नुकसान हुआ।
जी। हाँ, दिल्ली तो एक ऊंट है, पता नहीं किस करवट बैठेगा, because आम आदमी पार्टी ने अब अट्ठासी सीटें वहां पे हरियाणा में लगा दी, जबकि उनकी उतनी
जी।
और दिल्ली में पहले भी आप कांग्रेस को बहुत जगह देने के लिए तैयार नहीं थी, ये तो अब एक और बहाना मिल गया, वरना आप यहाँ अकेले ही लड़ती क्योंकि उसी की सरकार लगातार बन रही है।
क्षमता नहीं थी, तैयार नहीं थी। अकेले।
जी, अब हम चलते हैं अपने दूसरे मुद्दे पर और वो बहुत अहम मुद्दा है कि ऐसा क्या है, क्या ट्विस्ट हुआ है मोदी तीन में कि सिर्फ नफरत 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 प्लस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का साथ, इन दो का जो कॉम्बिनेशन हो रहा है, इसी पर मोदी जी की सारी राजनीति केंद्रित हो गई है। चाहे हरियाणा चुनाव हो या फिर जम्मू कश्मीर चुनाव और इनके नतीजे, जैसे ही नतीजे आए इन दोनों दावों पर खेलना भारतीय जनता पार्टी ने और ज्यादा तेज कर दिया है। विकास का तो अब कोई नाम लेवा ही बचा नहीं है भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी, और प्रधानमंत्री की भाषणों से पूरी तरह से यह मुद्दा गायब हो गया है। वे लगातार हिंदू, हिंदू समाज, हिंदू समाज को बांटना, हिंदू समाज को जोड़ना, बस इसी पर अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस पर क्या है पंच, बताएंगे मुकुल।
हाँ, तो भाषा मेरा मानना है कि आरएसएस और नफरत दोनों बिल्कुल हमजोली हैं और इनका साथ हमेशा से बीजेपी के साथ रहा है और रहेगा। तो कभी वो काम कर जाता है, कभी नहीं करता। विकास की बात तो बहुत पीछे रह गई, 2014 के बाद विकास की बात आई नहीं है। सबका साथ सबका विश्वास भी अब छूट गया है। उसमें हिंदू समाज और हिंदू समाज में भी किस तरह से वो, यहाँ भी जो अगर सबका विश्वास की होती तो जाट को अलग नहीं करती बीजेपी, उसने जाट और नॉन जाट करके हिंदुओं में फ्रैक्शन किया, अपनी ही रणनीति अपनी ही जो नीतियां हैं उनसे अलग गई। तो मुझे लगता है कि आरएसएस और नफरत ये दोनों साथ साथ बीजेपी लेकर चलती रहेगी। तो भाषा इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा साफ मानना है कि मोदी तीन, मोदी एक और मोदी दो से काफी फर्क है। अब मोदी जी को और पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी को इस बात पर सौ फीसदी भरोसा हो गया है कि वे सिर्फ और सिर्फ हिंदू हिंदू खतरे में हैं, बटेंगे तो कटेंगे जैसे स्लोगन्स के जरिए ही चुनाव में फायदा ले सकती है, वरना जिस तरह से विकास की बात थी वह विकास जमीन पर है नहीं, लिहाजा अभी नफरत चलेगी और उसमें बढ़ चढ़कर खुलकर खेलेगा आरएसएस। अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा पंच ये है भाषा कि प्रधानमंत्री की विक्ट्री स्पीच से ये क्लियर हो जाता है कि नफरत और बांटने का एजेंडा ना कहीं कहीं गया था और ना कहीं जाएगा, बल्कि बढ़ेगा ही। और जहां तक आरएसएस के साथ और आरएसएस के डिफरेंसेस का नैरेटिव था, आरएसएस ना कहीं गई थी और ना कहीं जाएगी, वो भाजपा के साथ बनी रहेगी।
एक बात साफ दिखाई दे रही है और जो आप दोनों लोगों का मानना है कि आरएसएस साथ थी, आरएसएस साथ रहेगी। ये अटल बिहारी जब प्रधानमंत्री थे तब भी कहा जाता था और उस समय दो चेहरे दिखाई दिए जाते थे। आज जब हम मोदी तीन में बात कर रहे हैं तब आरएसएस में खाली अंतर ये आया है कि अब मोहन भागवत खुलकर बोलते हैं और उनके भाषण लगातार लाइव चलते हैं और वह बताते हैं कि अब अहंकार हो गया था मोदी जी में, इनडायरेक्टली बोलते हैं कि 240 पे टिक गए थे, अब हम कोर्स करेक्शन करवाएंगे। तो एक थोड़ी बड़ी हुई भूमिका दिखाई देती है आरएसएस की, जो अभी तक मोदी एक और मोदी दो में थोड़ा पर्दे से पीछे गाइडेंस में था।
हाँ, तो वो इसलिए भी था कि वो पूर्ण बहुमत से आ रहे थे तो मोदी जी किसी की सुन नहीं रहे थे। अब वो जब थोड़ा नीचे आए हैं 240, और मोहन भागवत की भी मजबूरी है बोलना। दरअसल जो आरएसएस का काडर है, जो उसके जन लोग हैं, पहले बहुत बहुत पुराने लोग हैं, उनमें इन सब चीजें जो राजनीति बीजेपी करती है, खासतौर से मोदी और शाह की राजनीति, उससे नाराजगी रहती है। तो वो कैसे, मतलब वो अपने को एसोसिएट नहीं कर पाता, जोड़ नहीं पाता कि मैं वो बीजेपी, वो कांग्रेस, वो वो तो उसके लिए उन पर मरहम लगाने, उन्हें उत्साहित करने के लिए भी मोहन भागवत कहते हैं हम डांट रहे हैं और देखिए ये सब फिर साथ आ जाएंगे और फिर ठीक हो जाएंगे। तो मोहन भागवत की बोल, बोलना मजबूरी रहती है कि अपने लोगों को भी वो आश्वस्त करता रहे कि आरएसएस सबसे ऊपर है। भले ही वो कहते रहे अब हमें आरएसएस की जरूरत नहीं है, लेकिन वो बताता है कि आपको हमारी जरूरत है और आप ही हमें, हम ही आपको जिता सकते हैं।
अदिति, क्या आप मान रही हैं कि अब आने वाले दिनों में मोदी जी की तुलना में योगी और हिमंत बिस्वा सरमा एक बड़े नफरती स्टार कैंपेनर होंगे?
स्टार कैंपेनर तो होंगे, लेकिन दोनों के।
झारखंड के चुनाव के नतीजे क्या होते हैं, दोनों का बिल्कुल जुड़ा हुआ है, तो उसके ऊपर बहुत निर्भर होता है। वैसे स्टार कैंपेनर तो वो होंगे, लेकिन मोदी जी मुझे लगता नहीं कि अभी कहीं जा रहे हैं हरियाणा के रिजल्ट्स के बाद। और जहां तक इन्होंने राष्ट्रीय स्वयं से आरएसएस की बात की, हाँ ये प्रॉब्लम है कि वहाँ पे वहाँ के कार्यकर्ताओं के लिए मोहन भागवत जी बेसिकली बोलते हैं क्योंकि नाराज है। अब आप देख लिए हरियाणा में ही आधे तो कांग्रेस के टूटे हुए लोग जीते हैं जिनके लिए आरएसएस संघ को कैंपेन करना पड़ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं डिमोरलाइज करता होगा।
जी, क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ, एक चलते चलते तुरंत हम टिप्पणी इस पर भी लेंगे कि एक क्रम दिखाई दे रहा है, क्रोनोलॉजी दिखाई दे रही है कि अचानक ही, चाहे वो कुंभ का मसला हो, चाहे कुंभ में किस तरह से आईएएस ऑफिसर्स भी नॉन हिंदू नहीं चाहिए, ये डिक्टेट योगी को अखाड़ा देते हैं, योगी उसे आगे बढ़ाते हैं, या फिर वेज नॉन वेज की डिबेट कि शाकाहार मांसाहार, इन इन इलाकों में मांसाहार नहीं खाया जाएगा, मदिरा यानी दारू नहीं पी जाएगी, शराब नहीं पी जाएगी, तो दुकानों में नाम का मसला है।
दुकानों में नाम।
तो ये जो सारी की सारी एक क्रोनोलॉजी है, और फिर हमें दिखाई देता है कि एक नफरती जो स्वयंभू बाबा है यति नरसिंहानंद, उसके नाम पे महाराष्ट्र में हिंसा होती है, और फिर योगी जी बटेंगे तो कटेंगे वाला डायलॉग, मोदी जी का डायलॉग कि जो बांटने अगर बढ़ जाएंगे तो बांटने वाले जश्न करेंगे, ये एक दिखाई दे रहा है कि आगे वाला ट्रेंड इसी क्रम में जाने वाला है, ऐसा दिखाई दे रहा है।
नहीं, वो तो बिल्कुल साफ है। और देखिए आरएसएस में तो चाहे वो सन नब्बे का आंदोलन था बाबरी मस्जिद के खिलाफ राम मंदिर के नाम पर, वहां से जो शुरू हुई हैं चीजें, नफरत की अलग अलग चीजें, वो अलग अलग स्लोगन जरूर गढ़ते रहे हैं, चीजें आती रही हैं, लेकिन वो क्रोनोलॉजी जो आप करें वो सिलसिला वही चल रहा है। और अभी आप मत भूलिए, अभी तो यूपी चुनाव के लिए ज्ञानव्यापी रख रखी है, कृष्णा मथुरा रख रखा है कृष्ण जन्मभूमि। अभी आप देख रहे हैं बीच में बहुत शोर उठा था, अब दबा दिया गया क्योंकि 27 के लिए यूपी के लिए रखना। तो मुद्दे वो रखते हैं, हमें लगता है कोई नई बात, पर वो लगातार हिंदू मुस्लिम बंटवारा, चाहे घर वापसी एक बार बड़ा चला था घर वापसी घर वापसी घर वापसी, अब लव जिहाद, लैंड जिहाद, तमाम तरह के जिहाद, अब नाम लिखिए, ये सारा वो अलग अलग तरह से करते रहते हैं और वो देखते भी रहते हैं।
जी,
और मोहन भागवत हर चुनाव में बोले, चाहे वो बिहार में कभी आरक्षण पे बोल देते थे, कभी किसी पे कोई चीज पास हो गई, देखा अभी कंगना से बुलवाया किसान वाला, अब वो पास हो गया लगभग, तो कहेंगे कि आप किसानों पर और थोड़ा सा लांछन लगाइए, थोड़ा और बोलिए, तो वो टेस्ट कराते रहते हैं।
कि कहाँ जा रहा है जी। लेकिन लेकिन अदिति, एक चीज जो खतरे की दिखाई दे रही है, जिसमें मैं आपकी त्वरित टिप्पणी चाहती हूँ, कि अब मोहन भागवत ने जो हाल में बयान दिया बारह में राजस्थान में, उन्होंने सीधे कहा कि हम हिंदू राष्ट्र हैं, हम हिंदू राष्ट्र थे और आगे की रणनीति बनाई और 2025 में 100 साल पूरे हो रहे हैं। और आप देखिए कि एक सिलसिला है पूरा, तो ये सिलसिला क्या इन चुनाव में भी कोई असर डालेगा, क्योंकि दो अहम राज्यों के चुनाव अभी होने जा रहे हैं।
जी भाषा, अभी मोहन भागवत की विजयदशमी जो भाषण होगा ना, <laughs> उससे पूरा एजेंडा और सेट हो जाएगा महाराष्ट्र, खासकर महाराष्ट्र के लिए, तो उसका इंतजार है। बाकी ये एजेंडा तो इनका चलता रहा है और चलता रहेगा, लेकिन अब देखें विजयदशमी में मोहन भागवत क्या दिशा देते हैं।
जी।
क्योंकि हिंदू राष्ट्र की जो पूरी परिकल्पना है वही एक बंटवारे और नफरत की नींव पर रखी गई है, तो उससे वो कैसे साकार करेंगे जब तक ये बंटवारा समाज में नहीं होगा।
तो एक बात तो तय दिखाई दे रही है कि नफरत, नफरत और नफरत, और इससे, इसके जरिए जिस तरह से सत्ता को हासिल किया जाए और वो जो सत्ता हासिल हो जाए तो उस पे ऐसा सीमेंट लग जाए कि एक बार, दो बार, तीन बार उन्हीं की सरकार आए, यह जो कूटनीति है, यह कूटनीति इस समय भारतीय लोकतंत्र का बड़ा खतरा है। आप सबका दोनों का शुक्रिया, मुकुल और अदिति, नमस्कार।